हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और मज़े में होंगे। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे क्रिया यानी वर्ब। आइए क्रिया किसे कहते हैं, चित्रों के माध्यम से समझते हैं। पहले चित्र में बच्चा पढ़ रहा है, पढ़ रहा है। अगले चित्र में कोमल नाच रही है। और तीसरे चित्र में क्या है, किसान खेत में हल चला रहा है। तो बच्चों, इन वाक्यों में सभी कुछ ना कुछ क्रिया कर रहे हैं। वाक्यों में आए रंगीन शब्दों पढ़ रहा है, नाच रही है तथा चला रहा है से काम के करने या होने का बोध हो रहा है, अतः ये क्रिया शब्द हैं। अर्थात जिन शब्दों से किसी काम के करने या होने का बोध हो उन्हें क्रिया शब्द कहते हैं। आप जानते हैं कर्ता, कर्ता किसे कहते हैं? काम करने वाला कर्ता कहलाता है। जैसे पहले चित्र में फल वाला फल बेच रहा है, तो इसमें कर्ता कौन है? फल वाला। दूसरे चित्र में बच्चे खेल रहे हैं, तो इसमें कार्य कौन कर रहे हैं? बच्चे। तो कर्ता कौन है? बच्चे। तो बच्चों, इन वाक्यों में फल वाला और बच्चे कर्ता है क्योंकि वे कार्य कर रहे हैं। अब जानते हैं धातु किसे कहते हैं। क्रिया का मूल रूप धातु कहलाता है। क्रिया शब्दों का निर्माण धातुओं से होता है, जैसे लिख, पढ़, गा, सुन आदि, ये सब क्या है? धातु। इनके आगे ना प्रत्यय जुड़ाकर क्रिया शब्द बनते हैं। आइए अब समझते हैं क्रिया के भेद यानी काइंड्स ऑफ वर्ब। क्रिया के दो भेद होते हैं, पहला अकर्मक क्रिया और दूसरा सकर्मक क्रिया। सबसे पहले जानते हैं अकर्मक क्रिया किसे कहते हैं। अर्थात जिन क्रियाओं में कर्म की आवश्यकता नहीं होती उन्हें अकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे आना, जाना, हंसना, रोना, दौड़ना, बैठना, इसमें कर्म की आवश्यकता नहीं है, इसलिए ये अकर्मक क्रिया है। चित्रों के माध्यम से जानते हैं। पहले चित्र में बच्चा रो रहा है, इसमें कर्म नहीं है, तो ये क्या है? अकर्मक क्रिया। दूसरे चित्र में मछलियां पानी में तैर रही हैं, कर्म है ही नहीं, तो क्या है? अकर्मक क्रिया।
तो बच्चों, ऊपर वाक्यों में कर्म का प्रयोग नहीं किया गया, अतः ये अकर्मक क्रियाएँ हैं। अकर्मक क्रिया वाले वाक्यों में कर्ता तथा क्रिया ही महत्वपूर्ण होते हैं। दूसरा है सकर्मक क्रिया, अर्थात जिन क्रियाओं में कर्म की आवश्यकता पड़ती है, अर्थात क्रिया का फल सीधे कर्म पर पड़ता है, उन्हें सकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे लिखना, पढ़ना, बनाना, देखना, सीखना आदि। पहले चित्र में कुम्हार बर्तन बना रहा है, तो कुम्हार क्या बना रहा है? बर्तन। बर्तन क्या है? कर्म है। तो ये क्या है? सकर्मक क्रिया। दूसरे वाक्य में दादाजी अखबार पढ़ रहे हैं। दादाजी क्या पढ़ रहे हैं? अखबार। अखबार क्या है? कर्म है। तो क्या हुआ इस वाक्य में? सकर्मक क्रिया है। बच्चों, इन वाक्यों में क्रिया के साथ कर्म का प्रयोग हुआ है, अतः यह सकर्मक क्रियाएँ हैं। सकर्मक क्रिया वाले वाक्यों में कर्म महत्वपूर्ण होता है। अब अकर्मक और सकर्मक क्रिया की पहचान कैसे हो, इसे जान लेते हैं। क्रिया के साथ क्या, किसे अथवा किसको प्रश्नवाचक शब्द लगाकर प्रश्न पूछने से यदि उत्तर मिले तो इसका अर्थ है कि क्रिया सकर्मक है। यदि उत्तर ना मिले तो इसका अर्थ है क्रिया अकर्मक है। जैसे प्रश्न किया जाता है, माताजी क्या बना रही है? उत्तर है भोजन। तो इसमें क्या है? सकर्मक क्रिया। दूसरा प्रश्न, मछली क्या तैर रही है? कोई उत्तर नहीं है, तो अकर्मक क्रिया, यानी कर्म में नहीं मिला तो अकर्मक क्रिया, जहाँ कर्म की मौजूदगी है वहाँ पर सकर्मक क्रिया। उम्मीद करती हूँ बच्चों क्रिया और उसके भेद आपको अच्छे से समझ आए होंगे। अब आप इसका अभ्यास कार्य स्वयं कीजिए।